सबसे इंपॉर्टन चीज है कि 11 से लेकर 15 नवंबर के बीसे एक्जाम होना है और अप नहीं जानते तो इस विडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी ठीक है इस पर मैं एक पहले काफी पहले मैंने विडियो में देंगा है जहां से के बारे पूरा डिटेल्स कर आपको नहींoly गारएं को कैसे जो का जो फ स्ट आस्टेट वाशू बर क transक्रावर करेंगे इसके बाद वाले चलोनल में यहां प्र का ग। 2 लेकिन उसके पहले प्रिवेसर के बारे में प्रिवेसर प्रियोपर को सकता है और नौहीज नहीं पर बनता है ठीक है तो आजे फटाफट देखते हैं कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ यहां पर देख रहे होंगे कि मैं बात कर रहा हूं दोधर इसके प्रिवेस कटफ के बारे में बात करूंगा यहां पर देख सकते कि स्टाफ सेर्फन कमिंशन कंड़क्टेड कंप्विटर बेसे घ्मीनेशन फॉर एस्ट्रणोग्राफ वी इस्ट्रणोग्राफट निए डेढ़े संट तो था आईटीन फॉरण प्रोंडी बाइस बारह दोजेटर इस टूब नेंब चमबर से लेकर 24 देसंबर को पेपर हुआ था ठीक है जिन्हों ने पेपर दिया तो उनको पता है कि जो ग्यामनेशन 2019 वाला था उसका पेपर कब हुआ था 22 दिसंबर 2020 से लेकर 24 दिसंबर 2020 के बीच में हुआ था अब बात था कि इसका जो है कटफ जो आया वो कटफ कितना था है ना और उसी के कॉर्णिंग इस बार 94071 डेसिमल के बाद भी आपको पांच डिजिट तक गये थे डेसिमल के बाद भी पांच डिजिट तक गये थे आप आप यहां पे समझेंगे यह कौन सा कटफ है था यतना कटफ कहां से जा सकता है तब घवरायनी यह नॉर्मलाइज़ेशन मार्क सा ठीक है बहुत सारे से इनको लगा कि यह मास आया है लेकिन नहीं आफ्टर नॉर्मालाइज़ेशन नहीं मास तो इसको कितना बहा यह तो उनी केंडिडेट को पता होगा लेकिन ध्यान रखिए इस बात को ठीक है अब आगे करेंगे हम obc obc का जो यहां पर देख रहे हैं कट अब कितना गया सब्सक्राइब कर दो सो में आपके जो कटफ थे आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मास था यह बात का ध्यां रखेंगे है तो मैं आपको बताइए यहां पे जो लास्ट जो इसकी जो वेकंसी जो दोजार उनिस एक्जामनेशन वाला ता उसमें क्या का डव गया था अब यहां पर 2020 में क्या कटाफ जागा इसके बार में यहां पे हैं पहली बात कर लेते आचा फाईनल कर देव की पहले मैं इसके सब्सक्राइब और एड़ करके चलेंगे तब आपका फाइनल कटफ क्लियर हो जाएगा अब आप समझेंगे कि 2020 वाला जो वैकेंसिज है उसमें क्या गडफ रहेगा तो देखिए इस बार के अगर 2020 की अगर वैकेंसिज कर सकते हैं तो जो टेंडिटिव वैकेंसिज लगबग सारी आड़ सो हैं है ना लगबग जो है 2020 का जो टेंडिटिव एक जो यहां पर जो वैकेंसिज देखने को बन रहा हो सारी आड़ सो के आसपास में ठीक है फिछले बार के अगर बात के तो वैकेंसिज जावा थी तो वैकेंसिज घटा बढ़ा इस साथ से चलता आ रहा है ठ कमी आरी कड़ा हाँ बढ़ता ही जा रहा है तो इस पर भी कड़ाओ आपको ऐसा नहीं के वैकनिस अगर थोड़े बर के आएंगी तो आपको जो कड़बग देखने को मिले का नहीं को लगबग इसी के आसपास में देखने को मिले का मैं समय सना ऑगर जनरल के अगर हम बात सतने गा 150 के आसपास में देखनों को बने ठाइब यह लाइस ऑफ कितना है लेकिन मान के चलिए जो आफर नॉर्मलाजेशन होगा वह 150 के आसपास ही कटफ रहेगा ठीक है चलिए तो मैं बात कर रहा था है हाँ पर सी की बात कर रहा था है तो देखिए कुल मिलाकर मैंने बता है कि 2020 का जो वेकंसीज है वह दो आट सबस्पास में यह आट सबस्पास पलस नहीं रहेगा ठीक है पास नहीं आट सबस्पास पलस रहेगा तो आपको एक ओवर्वी में देखाना चाहरा कि भाई की जो इस वार की सेनर्व क्या हो गया सबस्पास की क्या कटफ गया था ठीक है अब यहाँ पर आकर देख सकते की अस्टेनों जो है सब्सक्राइब का मैं ने बता दिया और डिका दिखी कटफ क्या गया था जनर्रल करता हूं यहाँ पर 134.5355 टू गया था अब आपके कहेंगी कौन से मांसे तो आफ्टर नॉर सब्सक्राइब के बाद गई है मांसे तो ध्यां रखेगा ठीक वहीं ओवी सी के बाद करें 133.10093 से कटेगरी देख लिजे 120.01819 से कटेगरी 96.73246 ठीक है एवस देख लिजे यहाँ पर 122.91491942 ठीक बाकी अधर कटेगरी आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर एक नजर आपको और मैं पिछे ले जाओं 2018 की बात करूं ठीक है यहां पर देख सकते हैं 2018 वाली वेकंस के मैं बात करूं जिसका पेपर कब हुआ था यहां पर पांच फर्विट 2019 से लेकर 6 फर्विट 2019 तक है ना तो देख सकते ही जो वेकंसी जाती है उसके नेक्स टेर ही एक्जाम बटक़ समझें इधार 2-3 साहा है 1984 का एक्जाम होता है 2019 से में और 2020 रिस में हो एक्जाम हो रहा है 2021 है तो ऐसे एक सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर देख रहे हैं तो यहां पर देख रहे हैं तो यहां पर 138 और 153 तो काफी माक्स का डिफरेंस तो आपके यहां पर दिखते हैं कब सटी का देख लिए 105 और इसकी का 119 ठीक है इस तरह से कट अफ गया था और यहां पर देख आठ वरी की बीच में तीन दिन एग्जाम चला था ठीक चलिए वह अगर हम बात करते हैं तो दीका तो दीका देख लिए जनल कड़ी का 134 और स्टी का 97 और स्टी का 113 इस साथ से आप देख सकते हैं ठीक है तो पिछले बार से देख सकते हैं कि आपका मास एड़ हो रहा है लिखिन 2019 की बात करें तो यहां पर नॉर्मलिजेशन वाला कोई मास नहीं था एक जो कुछ आया है ठीक है और अब इंपॉर्टेंट साथ देख लिए स्किल टेस्ट का जो टाइम डिटेस्टन क्या होता है जो स्टेनों सी के लिए अप्लाई करेंगे या क्या होता है स्ट मिनट का क्या जोता है जास मिनट के बात क्या होता है कि आपको उसके बाद चलिए 40 मिनुट मिलेगा और सी के लिए हिंदी के लिए पच्पन मिनुट मिलेगा ठीक है तो इससे आप देख सकते कि अगर आप तयारी कर रही आपको इन सब बातों का ध्यान रखना होगा है ना कुछ बात का ध्यान रखना होगा विशेस जिसे कि आप कर सकते हैं के लिए अगर मैं करूँ बात की अगर मालिये 2020 का मैं बात कर रहा हूं examination का ठीक है अगर मैं एक example ले लेता हूं कि चोलो भाई जेनरल कर ठीक ही रही है अगर आपका 150 कघ्व जा रहा है तिसे 10 से 55 एड कर लें कर आपके में 10 से yet अंच होता है कि बहुत सारे से भी योती होते हैं चिजल की तयारी करते हैं यहां मटीragenि और के सब्सक्रिक जिए फियारे में तयारी करने वाले इस भी होते की य Supa Не Ho सब्सक्राइब उभल पाँ जिसका वज़े से वहां से हट जाते तो इनको इपारी कर्यों के तयारी कर गए ढखे हैं लोग केसाथ करें जो तैयारी करते हो ठीक है तो आप अपना तैयारी को बेस्ट करेंगे अब क्यां आप सबीकों पता है कि यहां पर 11 से लेकर 15 नमंबर के भी आपका एक्जामनेशन है आपका यह सकता है तो स्कील टेस्ट के लिए आपको मैंने बता है तो वीकुम्त होगा है है तो गाइस जाते जाते और हमें बता स्किल के बारे में और भी जनकारी के लिए इस वीडियो के डिप सा में लिंक दे दिया हूं वह बहुत पॉरारा वीडियो है इसकी एक गेर साल पहले वाली वीडियो अप उसको देखें जिसमें बहुत सब्सक्राइब के बारे में समझाया ऐना की कैसे-कासस्कील फोस्ट होते हैं बहुत सारे मैंने उसमें बारिक्यात दिखाए कि कैसे कैसे आपको कर्डिक्स लिखने हैं कहां का पर स्पेस देने हैं किस आपके कीवोड के इस्तमाल होता है बहुत सारे ऐसे चीज़ आपको वहां पर देखें में को मिलेंगे